करीब 105 साल पुरानी नेरोगेज ट्रेन, जिसकी शुरुआत सयाजीराव गायकवाड़ ने 1915 में की थी, जिसके पीछे उनका मकसद था ग्रामीण इलाकों से संपर्क बनाए रखने का, उस ट्रेन पर अब पूर्ण विराम लगने जा रहा है, जिसकी वजह से कई आदिवासी समाज नाराज भी हैं। इस ट्रेन को बापू की ट्रेन के नाम से भी जाना जाता है। आइए जानते हैं इस ट्रेन के बारे में कुछ और रोचक बातें। दक्षिण GUJARAT में बापू की गाड़ी के रूप में पहचानी जाने वाली करीब 105 साल पुरानी नेरोगेज ट्रेन का सफ़र अब खत्म होने जा रहा है। आर्थिक रूप से नुकसान होने के चलते रेलवे ने इसे बंद कराने का फैसला लिया है। हालांकि इसके बंद होने से तिथि का ऐलान नहीं हो सका है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार इस साल के अंत तक इसके सफ़र पर विराम लगा दिया जाएगा। इस खबर से ग्रामीण क्षेत्रों में दुख का माहौल है, क्योंकि बिलीमोरा से वघई की इकसठ किलोमीटर की दूरी तय करने का यह सस्ता और बढ़िया जरिया है। vadodara के महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ ने सन 1915 में बिलीमोरा से वघई के बीच इस नेरोगेज ट्रेन की शुरुआत करवाई थी। इस ट्रेन को चलाने के पीछे सयाजीराव की सोच थी कि ग्रामीण इलाकों में रहने वालों से उनका संपर्क लगातार बना रहे और गांव वाले अपने उत्पादक आसानी से शहर लाकर बेच सकें। आहवा डांग के जंगलों में सागौन के पेड़ बहुतायत में हैं। इसके चलते उस समय ट्रेन का उपयोग अंचलों से लकड़ियों को लाने में भी किया जाता था, जिसे फिर समुद्री मार्ग से विदेश में भेज दिया जाता था। सिर्फ छह बोगियों वाली इस ट्रेन को हेरिटेज ट्रेन का दर्जा मिला हुआ था। जी हाँ, बिलीमोरा से वघई के बीच ट्रेन घंघोर जंगलों और पहाड़ों को पार करते हुए अपने गंतव्य तक पहुंचती थी, जो यात्रियों खासतौर बच्चों के लिए काफ़ी रोमांचकारी सफ़र होता था। ट्रेन की अधिकतम स्पीड 31 किलोमीटर थी और यह बिलीमोरा से वघई के दो राउंड लगाया करती थी। तो वहीं इस ट्रेन के बंद किए जाने के फैसले से आदिवासी समाज में नाराजगी है, क्योंकि उनके आवागमन और जीवन यापन का यही एकमात्र साधन थी। सरकार की प्लानिंग इस नैरोगेज लाइन को ब्रॉडगेज में बदलने की है, जिससे इस रूट के जरिए फास्ट ट्रेनें दौड़ाई जा सके।